Test-1 का क्वेश्चन नंबर 7 देखो, तो देखो सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। अच्छा तो देखो यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7, 7 डिजिट है और यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7, 7 डिजिट है, ठीक है। तो अच्छा फर्स्ट हम ये लिखेंगे 2 0 0 0 0 4 5, ठीक है। अभी नीचे हो जाएगा 1 5 3 2 6 5 7, ठीक है। अभी हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। अच्छा अभी देखो तो 5 माइनस सेवन हम करेंगे, पर 5 से तो 7 हम कैसे माइनस करें, तो ये तो छोटा है, ठीक है। तो बड़ो करना है, तो इस नंबर से बड़ो करना है, तो 4 हो जाएगा 3 और यहाँ पे हो जाएगा 15, एक नंबर बड़ो हो जाएगा तो 15 हो जाएगा, ठीक है। अभी हम 15 माइनस सेवन करेंगे तो हो जाएगा देखो 8, ठीक है। अच्छा अभी देखो 3 से 5 माइनस तो नहीं होगा, ये छोटा है, तो अभी इस नंबर से बोरो करना है, तो यहाँ पे तो 0 है, ठीक है, इस नंबर से बोरो नहीं होगा तो 2 से होगा। अच्छा 2 से होगा तो 1 हो जाएगा और यहाँ पे 10 हो जाएगा, ठीक है। अभी इस नंबर से भी एक नंबर बोरो करना है तो 9 हो जाएगा और यहाँ पे 10 हो जाएगा। तो अभी इस नंबर से भी एक नंबर बोरो करना है तो 9 हो जाएगा और यहाँ पे 10 हो जाएगा। तो अभी 10 से एक नंबर बोरो हो जाएगा, 9 हो जाएगा और यहाँ पे 10 हो जाएगा, ठीक है। अभी इस नंबर से एक नंबर बड़ा होगा तो 9 होगा और यहाँ पे 13 हो जाएगा, ठीक है। तो हम इस नंबर से यहाँ पे ऐसे करते करते यहाँ पे ऐसे बोरो करना है, ठीक है। यहाँ पे 0 है इसलिए। अच्छा अभी देखो 13 माइनस फाइव तो हो जाएगा 8, ठीक है। अच्छा अभी देखो 9 माइनस सिक्स हो जाएगा 3 हो जाएगा, ठीक है। अभी 9 माइनस टू हो जाएगा 7, फिर 9 माइनस थ्री हो जाएगा 6। अच्छा अभी 9 माइनस फाइव तो हो जाएगा 4, ठीक है, और 1 माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 8, तो देखो मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो फर्स्ट हम लिखेंगे 2 7 8 5 4 और नीचे हो जाएगा 250, ठीक है। मल्टीप्लाई होगा तो फर्स्ट 0 के साथ ये मल्टीप्लाई होगा, फिर 5 के साथ मल्टीप्लाई होगा और फिर 2 के साथ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो 0 के साथ सब मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 0 ही होगा। 0 फोर ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो फाइव ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो एट ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो सेवन ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो टू ज़ीरो, ठीक है। अच्छा अभी देखो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी तो ज़ीरो टू कैरी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अभी देखो फाइव फाइव ज़ा twenty five plus two twenty seven, seven two carry हो जाएगा, फाइव एट ज़ा forty plus two forty two, two four carry हो जाएगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव तो हो जाएगा thirty nine, nine three carry हो जाएगा। अच्छा, अभी फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस थ्री थर्टीन, ठीक है। अच्छा, अभी टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, ज़ीरो वन कैरी हो जाएगा। अभी टू एट ज़ा सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन, सेवन वन कैरी हो जाएगा। टू सेवन ज़ा फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन, फाइव वन कैरी हो जाएगा। टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, अभी ऐड हो जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो फिफ्टीन हो जाएगा, फाइव वन कैरी हो जाएगा, टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो ये हो जाएगा सिक्सटीन, ठीक है, तो हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्स वन कैरी हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, फाइव प्लस वन सिक्स, ठीक है, तो ये हो जाएगा answer. Question number nine, find the quotient and the remainder in the following. तो देखो यहाँ पे डिवाइड करना है, ठीक है, तो नाइन नाइन्टी नाइन से ये डिवाइड होगा और फिर क्वोशेंट और रिमाइंडर निकालना है, ठीक है। अच्छा, अभी देखो नाइन नाइन्टी नाइन वन ज़ा नाइन नाइन्टी नाइन, ठीक है, अभी सब्ट्रैक्ट होगा तो नाइन माइनस नाइन ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हमें नाइन को नीचे लेकर आना है, ठीक है। अभी देखो नाइन नाइन्टी नाइन से ये तो डिवाइड नहीं जाएगा, है ना, तो यहाँ पे एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। और अभी हम नीचे और एक नाइन यहाँ पे नीचे लेकर आएंगे, ठीक है। अभी भी देखो इससे ये डिवाइड नहीं जाएगा, तो क्या हो जाएगा, और एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। और हम नाइन को नीचे लेकर आएंगे, तो अभी देखो जाएगा नाइन नाइन्टी नाइन वन सा नाइन नाइन्टी नाइन, ठीक है। तो ये भी सब्ट्रैक्ट करने से ज़ीरो हो जाएगा। अभी देखो ये नाइन हम नीचे लेकर आएंगे, तो अभी देखो नाइन नाइन्टी नाइन से ये तो डिवाइड नहीं होगा, तो और एक ज़ीरो यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो देखो क्वोशेंट होगा ये और रिमाइंडर होगा ये, ठीक है, और तो डिवाइड नहीं जाएगा, तो ये हो जाएगा रिमाइंडर और ये हो जाएगा क्वोशेंट। तो हम लिख देंगे quotient is equal to one zero zero one zero और रिमाइंडर नाइन, ठीक है। इसके आगे ये ज़ीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो रिमाइंडर नाइन हो जाएगा। Question number ten, the total number of students in classes one to five in a state is seventy three lakhs twenty five thousand seven hundred and eighteen. तो देखो एक स्टेट में वन टू फाइव क्लास की students की टोटल नंबर कितना है, इतना है, ठीक है। Of this thirty three lakh sixty seven thousand two hundred and sixty nine are girls. तो इतने में से गर्ल्स कितनी है, इतनी है, ठीक है। हाउ मेनी आर बॉयज़, तो बॉयज़ कितना है वो हमें निकालना है, ठीक है। तो टोटल students कितना है, इतना है। अभी इसमें से गर्ल्स कितनी है? इतनी। Therefore number of girls thirty three lakh sixty seven thousand two hundred and sixty nine. ठीक है, तो बॉयज़ कितना है? तो नंबर ऑफ बॉयज़ हमें निकालना है, तो क्या हो जाएगा? तो ये टोटल students है, इसमें से गर्ल्स इतनी है, तो ये हम इसमें से ये हम घटा देंगे तो हो जाएगा बॉयज़, बॉयज़ का नंबर निकल जाएगा, तो सब्ट्रैक्ट हम करेंगे। ठीक है, अच्छा अभी देखो, तो देखो ये तो हम सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं, है ना, ये छोटा है, है ना, तो
यहाँ से एक नंबर बड़ो हो जाएगा।
ये ज़ीरो हो जाएगा और यहाँ पे एटीन हो जाएगा, तो एटीन माइनस नाइन क्या हो जाएगा? नाइन। ठीक है, अच्छा अभी ज़ीरो से ये तो नहीं होगा, तो एक नंबर बोरो करना है तो सिक्स हो जाएगा और यहाँ पे टेन हो जाएगा। ठीक है, टेन माइनस सिक्स हो जाएगा फोर। अभी देखो सिक्स माइनस टू हो जाएगा फोर। ठीक है, अभी फाइव से ये तो नहीं जाएगा, तो एक नंबर बोरो करना है, वन हो जाएगा और यहाँ पे फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, फिफ्टीन माइनस सेवन हो जाएगा एट। अच्छा अभी देखो वन से भी ये नहीं जाएगा तो ये टू हो जाएगा और यहाँ पे इलेवन हो जाएगा। ठीक है, तो इलेवन माइनस सिक्स हो जाएगा फाइव। अभी टू से ये नहीं जाएगा तो सिक्स हो जाएगा और यहाँ पे ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है, तो हो जाएगा देखो नाइन। ठीक है, अभी सिक्स माइनस थ्री हो जाएगा थ्री। ठीक है, तो नंबर ऑफ बॉयज़ हो जाएगा thirty nine lakhs fifty eight thousand four hundred and forty nine. Question number eleven, a dairy farm has two thousand four hundred and fifty cows. तो देखो एक डेयरी फार्म में कितना काउज है? इतना काउज है। ठीक है, each cow gives twenty four litres of milk. तो एक एक काउ से twenty four litres of milk मिलता है। ठीक है, the farm sends the milk to the town in containers of equal size. तो जो टोटल मिल्क मिलता है, तो इतना काउज है, तो इतना काउज में से जितना टोटल मिल्क मिलता है वो कहा जाता है एक इक्वल साइज का कंटेनर है, उसमें टाउन में भेजा जाता है वो मिल्क। ठीक है, if each container can carry hundred five litres of milk, how many containers are needed to send the milk to the town. तो अगर एक एक कंटेनर कैरी करता है हंड्रेड फाइव लीटर्स मिल्क, ठीक है, तो ऐसा कितना कंटेनर्स की ज़रूरत होगा वो पूरा जो जितना लीटर मिल्क आता है वो भेजने में। ठीक है, अच्छा, तो फर्स्ट देखो यहाँ पे कितना काउज है, इतना काउज है, ठीक है। तो एक एक काउ से कितना मिलता है, 24 लीटर्स ऑफ मिल्क। तो इतना काउ से कितना मिल्क मिलता है वो हम फर्स्ट फाइंड करेंगे, ठीक है। तो अच्छा देखो, one cow gives milk 24 litres, ठीक है। तो 2450 काउज गिव्स मिल्क, तो कितना होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा 2450 इंटू 24 लीटर्स, ठीक है। अच्छा, तो हम मल्टीप्लाई करेंगे, ज़ीरो छोड़ के करेंगे और फिर ज़ीरो ऐड कर देंगे। अच्छा, अभी देखो 18 980, ठीक है। अभी 0 8 8 1 कैरी हो जाएगा, 4 प्लस 1 5, ठीक है। तो हो जाएगा 5880 और एक ज़ीरो यहाँ पे है, ठीक है, और एक ज़ीरो यहाँ पे हो जाएगा लीटर्स, ठीक है। अभी देखो, if each container can carry 105 litres of milk, how many containers are needed to send the milk to the town. तो अगर 105 लीटर्स ऑफ मिल्क कैरी कर सकता है वन कंटेनर, ठीक है, तो इतना लीटर्स ऑफ मिल्क कैरी कर सकता है कितना कंटेनर, ठीक है, वो हमें निकालना है, ठीक है। अच्छा, तो हम लिखेंगे, देखो 105 litres of milk can carry one container, ठीक है। तो 1 litre of milk can carry, तो 1 के लिए निकालेंगे तो हो जाएगा डिवाइड, ठीक है, 1 बाई 105 कंटेनर। अभी हम इतना लीटर्स के लिए निकालेंगे, तो इतना litres of milk can carry, तो कितना कंटेनर कैरी करेगा इतना लीटर्स ऑफ मिल्क, तो हो जाएगा मल्टीप्लाई, ठीक है, बाई 105। तो इसके साथ अगर ये मल्टीप्लाई हुआ तो ये ऊपर ही जाएगा, ठीक है, तो ये डिवाइडेड बाई ऐसा हो, हो जाएगा, ठीक है, इतना कंटेनर। तो देखो डिवाइड करने से होगा 105 से ये डिवाइड करने से हो जाएगा 560, ठीक है। तो 560 कंटेनर की ज़रूरत पड़ेगा, ठीक है, इतना लीटर्स ऑफ मिल्क कैरी करने में।
Question number twelve, simplify. देखो सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो सिंप्लीफाई का रूल क्या है हमें पता है, बॉडमास, ठीक है, ये हमें पता है। B means brackets, O means of, D means division, M means multiplication, A means addition और S means subtraction, ठीक है। तो फर्स्ट किसका काम होगा, ब्रैकेट्स का काम होता है। तो ब्रैकेट्स में फर्स्ट किसका काम होता है, फर्स्ट ब्रैकेट का, फिर सेकंड ब्रैकेट का और फिर थर्ड ब्रैकेट का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, फर्स्ट ब्रैकेट है, ठीक है, और सेकंड ब्रैकेट है, ठीक है। तो हमें फर्स्ट क्या काम करना है, फर्स्ट ब्रैकेट्स का काम करना है, ठीक है। अभी देखो फर्स्ट हमें क्या करना है, फर्स्ट ब्रैकेट्स का काम। अभी फर्स्ट ब्रैकेट्स के अंदर जो ऑपरेशंस है उसमें हमें फर्स्ट क्या करना है, तो बी, बी छोड़ के जो है ऑडमास ये रूल फॉलो करना है, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर में। तो देखो फर्स्ट हम करेंगे फर्स्ट ब्रैकेट्स का काम, ठीक है। तो फर्स्ट ब्रैकेट्स में देखो फर्स्ट काम होगा ऑफ का, ठीक है, और फिर डिवीजन का। तो यहाँ पे है ऑफ है, तो ये ब्रैकेट का हम फर्स्ट काम करेंगे ब्रैकेट के अंदर ऑफ का, ठीक है। तो ये हो जाएगा 1950 डिवाइडेड बाई, अच्छा अभी देखो 5 ऑफ 3 इसका काम फर्स्ट होगा, तो ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, तो हो जाएगा 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है। अभी हम जैसा है वैसा लिख देते हैं। अच्छा अभी क्या करना है, अभी फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर किसका काम है, डिवीजन, डिवीजन का काम है, ठीक है। तो फर्स्ट हम डिवीजन का काम करेंगे। तो देखो 15, अच्छा ये तो और ब्रैकेट नहीं होगा, ठीक है, ये डिवाइड हो जाएगा, तो हो जाएगा देखो फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। वन थर्टी, फिफ्टीन वन थर्टी ज़ा वन नाइन फाइव ज़ीरो, ठीक है, ये होगा। अच्छा डिवाइड करने से ये होगा माइनस, अच्छा अभी देखो इस ब्रैकेट के अंदर फर्स्ट क्या काम होगा, डिवीजन का, ठीक है। अच्छा तो फोर प्लस, तो ये डिवाइड हम करेंगे तो हो जाएगा थर्टी वन, ठीक है। अभी ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। अच्छा अभी वन थर्टी माइनस अभी एडिशन होगा, ठीक है, थर्टी फाइव। अभी सेवन, सेकेंड ब्रैकेट का काम होगा, ठीक है, तो ये माइनस होगा तो हो जाएगा नाइन्टी फाइव। अभी ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, तो हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी वन, ठीक है, तो ये हो जाएगा आंसर।